प्रेक्टिस से पाँच बड़ी अपडेट आई रोहित ने विराट की क्लास लगाई BCCI के वीडियो में खुली सच्चा यासा मैं क्यों कह रहा हूँ ये इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा लेकिन आपको करना क्या है SportsNow को सब्सक्राइब करना है और वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक शेर जरूर करिए 19 तारिक से Team India का पहला मुकाबला शुरू होगा Against Bangladesh इस सीरीज की शुरुवात होगी दो मुकाबले सीरीज में खेले जाएंगे पहला मुकाबला 19 तारिक से चेन नहीं में खेला जाएगा चेपॉक्स सेडियम में उस मुकाबले के लिए स्कॉर्ड का एनाउसमेंट हो चुका है दोनों टीमों का क्योंकि कि पहले मैच के लिए स्कौर्ड का एलान हुआ है अभी दूसरे मैच के लिए स्कौर्ड का एलान होना बाकि है प्रैक्टिस लगातार दोनों टीमें कर रही है दोनों टीमें जिन नहीं पहुंच कर अपने अपने प्रैक्टिस सेशन को कम्प्लीट कर रही है लेकिन आज बेस दिलिप जो कोच हैं उनके फिल्डिंग कोच हैं उन्होंने सभी प्लियर्स को ट्रेन किया और सभी ने कैचिंग प्रैक्टिस करी slip cordon में practice करी silly point पे practice करी और रोई शर्मा catching practice करते हुए नजर आए विराट काफी intense practice वहाँ पे कर रहे थे क्योंकि विराट के लिए बोला जाता है कि आख fitness के मामले में विराट कोली को beat करना बहुत जादा मुश्किल और वो practice session में दिखा भी जिस तरीके से विराट जिस तरीके से विराट catch ले रहे थे जिस तरीके से fielding कर रहे थे वो दिख रहा था उनकी intensity कितनी high है और बिल्कुल हो भी क्यों ना क्योंकि test में जो विराट कोली aggression लेके आते हैं energy का level वहाँ पे बढ़ा देते हैं चसपरीद बुम्रा ने catching practice करी रविंदर जडेजा ने काफी tough catches वहाँ पे लिए silly point पे अगर बात करें तो शुम्मन गिल ने बहुत अच्छा take वहाँ पे किया तो लगातार team India क्योंकि कल हमने देखा था batting के drills हुई थी खुल्दी प्यादव ने batting करी बुम्रा ने गेंद बाजी करी रोही शर्मा ने स्वीप शॉट की practice करी विराट ने करी फिराट ने तो शीशा भी तोड़ दिया था लेकिन आज जो पूरा practice session था वो fielding based था यानि कि fielding based जादा emphasize आज किया गया था तो लगातार team India अपने practice session कर रही है और इंडिया के पास भी अच्छा मौका है कि बीजी टी से पहले एक अच्छी practice करें का फिलाल इस वीडियो में इतना ही देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया जैहें जैवें